नमस्कार आप देख रहे हैं कितान्ष टीवी प्रसुत है समाचार रेंड़े से समाधाता बिंदु कुमार की रिपोर्ट लोगों की समस्यां को सुनने के लिए करके पंचायत में 27 दिसंबर को पहुँची की सरकार लोगों को पहुँचने की की गई अपेल 27 दिसंबर को करके पंचायत सची वाले की प्रांगड में होने वाले आपके सरकार आपके द्वार कारेकरम को लेकर तयारे जोर उपर हैं पंचायत के लोगों की समस्यां को जानने के लिए करके पंचायत में 27 दिसंबर को सरकार पहुँच रही है लोग अपने अपनी समस्यां रखेंगे और यूशनाओं का लाब लेने के लिए भी आवेदन करेंगे उक्तबातिर अविवार को करकिम बच्चायत के मुख्या सर्वन चंद्रवनशी ने कारिकरम इस्थल पर कही है उन्होंने कहा है कि आपकी सरकार आपके दोर कारिकरम में प्रखन भर के विभीन विभाग के पदाधिकारी उपस्तित रहेंगे लोगों की समस्यां को सुनने के लिए अलग-अलग विभाग के अलग-अलग स्टॉल लगाए जाएंगे इसके लाबा COVID-19 का टीका और स्वास्थेजांज भी की जाएगी साथी जुरान उन्होंने पंचायत वास्यूं से अपील करते हुए कहा कि अधिक से अधिक संक्या में लोग पहुचकर अपने अपने समस्यां रख सकती है और भी सरकार की योश्णों का भी लाब लेने के लिए आवेदन कर सकती है उन्होंने कहा कि सभी की समस्यां को इस कारिकरम में समस्यां का आवेदन लिये जाएगा और सरकार के पोर्टल पर पंचिक रिद्भी किया जाएगा जो जारखंड के आदर्णिये हिमंत सरकार जी के दवारा लगातार जी स्तरह के पूरे जारखंड प्रांत में जरखंड राज में जो जनता आपके दवार सरकार कार्जकरम जो चलाई जा रही है उसी के तहत गढ़वा जिला के डंड़ाई प्रखंड के करके पंचायत में 27 दिसंबर यानी कल के दिन सोमुवार को जनता आपके द्वार सरकार आपके द्वार कार्जकरम का तैयारी आज हम लोग कर रहे हैं दाकी हमारे जो सरकार जारखंड सरकार के जो परतनिधी प्रखंड अस्तर से बरिये पदाधिकारी तमाम सियो सहाब प्रखंड विकास पदाधिकारी उपायुक्त महोदे जिले के उप विकास आयुक्त महोदे जिले से लेके प्रखंड मुख्याले से तक जो भी जनता के मुल सरकार आपके दवार जनता के बीच आ रही है कार्जकरम है आज मैं इस पंचायत के मुख्या हूँ हमारे बीच राजकुमार जी पंचायत सचीव हैं हमारे सहयोगी हैं सभी लोग उत्सुकता के साथ लगे हुए हैं ताकि इतना से इतना सुन्दर व्यवस्था किया जाए ता कि डंड़ई परखंड में करके पंचायत नहीं बलकि जीला में टॉफ हो कि जनता सालिंता पुरुवक जो है सांती पुरुवक अपने समस्या सुनाया अब रही बात सरकार पर की परखंड से लेके जीला तक के पताधिकारी और सरकार के जो प्रतनीधी जो पताधिकारी हैं उनके दोवारा कितना लाभ पहुचाया जाएगा यह तो देखने को कल के बाद मिलेगा और आज मैं भी कुप काफी उनको खुस करने के उदेशे से जब अधिक से अधिक मेरा पंचायत के पंचायत वासियों को लाभ पहुचे उस उदेशे से मैं भी लगा हूँ तयारी में पूरा तन मन से और साथ सा जो भी बन पाएगा हम लोग मजबूती से तयारी कर रहे हैं ताकि हमारे जनता को अधिक से अधिक सरकार के दोवारा लाभ मिल सके और हम लोग दिलाने में भी सफल रहे हैं मैं मुखिया करके पंचायत प्रखंड अंड़े जीला गढ़ हुआ ज पाल और पीला राशनकार की हकदार होंगे आईश्मान योजना की हकदार प्रति परिवार पांचलाग रुपे तक का प्रतिवश मुफ्त स्वासिव लाभ विशेश जानकारी के लिए संपर्क करें एमजेम हॉस्पिटल एंड रिसल सेंटर नवादा मोड दुर्गा के सामने गडवा जारखन